दोस्तों LCM and HCF of one seven, twenty three and twenty nine कैसे फाइंड करें? देखिए दोस्तों, बिल्कुल सिंपल है। यहाँ पर यदि आप इन नंबर को ध्यान से देखें तो यहाँ पर आपका क्या है, एक प्राइम नंबर है। सिमिलरली 23 भी क्या है, एक प्राइम नंबर है। 29 भी आपका क्या है, एक प्राइम नंबर है। प्राइम नंबर दोस्तों आपको याद होंगे, यहाँ पे लिख देता हूँ लिस्ट, 2 3 5 7 11 1 3 1 7 1 9 23 29, ये आपके 1 से लेके 30 तक के प्राइम नंबर है। यदि कोई प्राइम नंबर आपने लिए हैं अलग अलग प्राइम नंबर, तो उनके लिए हमेशा याद रखिए इनका HCF कितना होगा, 1 होगा, क्योंकि प्राइम नंबर के आप दोस्तों कोई आगे फैक्टर कर ही नहीं सकते हैं। 17 के फैक्टर करेंगे तो हाईएस्ट क्या लिख सकते हैं, इसको 17 गुणा 1 लिख सकते हैं। 23 के फैक्टर करेंगे तो आपको केवल 2 फैक्टर मिलेंगे, 23 मल्टीप्लाई 1। 29 के फैक्टर करेंगे तो केवल 2 फैक्टर मिलेंगे। अब देखिए HCF आपका क्या होता है दोस्तों, एक ऐसा फैक्टर लेना होता है जो कि कॉमन हो। अब इनमें आपको कॉमन क्या दिखाई दे रहा है, 1 1 1, इसीलिए इसका HCF क्या बन गया, 1। और LCM की बात कर लेते हैं दोस्तों। LCM में देखिए जो तीनों का कॉमन फैक्टर है उसको तो लेना ही है, उसके अलावा अलग-अलग जो फैक्टर है, यहाँ पे कौन है, 17, 23, यानी LCM में आपके सारे फैक्टर लेने होते हैं। ठीक है, कोई कॉमन फैक्टर है तो उसको केवल एक बार लेते हैं, अदरवाइज सारों को हम लेते हैं। ठीक है, 29, या दूसरे शब्दों में आप ऐसे समझ लीजिए कि जब भी हम प्राइम नंबर के लिए LCM and HCF की बात करेंगे तो उनका HCF 1 रहेगा और LCM उनका ही मल्टीप्लाई आएगा। ठीक है, तो इन सब का हम मल्टीप्लाई कर देते हैं, हमारे पास कितना आता है देखिए, ग्यारह हज़ार तीन सौ उनचालीस। ओके, आसान है, धन्यवाद।